Welcome to Edu Simple. अज़ीज़ तलबा तालिबात, इस वीडियो में हम नक्शे और तरसीम पर मबनी सवालात हल करेंगे जिससे आपकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस हो जाए। हर क्वेश्चन पेपर में जो सवाल नंबर चार होता है वो नक्शे पर मबनी होता है। अब सवाल नंबर चार का ए देखिए, दिए गए ब्राज़ील के नक्शे के में मंदरजा ज़ैल की निशानदेही कीजिए। एक नक्शा अलग से दिया जाता है, नाम लिखिए और फहरिस्त भी बनाइए। कोई चार, पेंटानॉल, कांटेदार जंगल, पंपास घास के मैदान, कॉफ़ी की पैदावार का इलाका, शुमाली रियासत में घनी आबादी वाला इलाका और मेनास की बंदरगाह। तो इस पर आपको फहरिस्त भी बनाना है। तो देखिए इस तरह से नक्शा दिया जाता है आपको। पहले आप फहरिस्त बनाइए। नंबर एक, पेंटानॉल, यहाँ पर आपने इशारिया बनाया है। दूसरा देखिए कांटेदार जंगल, यहाँ पे पेड़ के निशानात, पंपास का मैदान, यहाँ पर ट्रायंगल दिए गए हैं। कॉफ़ी की पैदावार का इलाका और शुमाली रियासत में घनी आबादी इलाका, इस तरह डॉट डॉट और मीनास बंदरगाह। तो इस तरह से निशानात देखिए। अब देखिए इसको नक्शे में दिखाना है। कॉफ़ी की पैदावार का इलाका, कांटेदार जंगल और घनी आबादी वाला इलाका आमापा, मीनास बंदरगाह और पेंटानॉल और पंपास घास का मैदान। इस तरह से निशानदेही करेंगे। सवाल नंबर चार का बी देखिए, ये भी नक्शे पर मबनी है। दर्ज ज़ैल नक्शे का बगौर मुशाहिदा कीजिए और पूछे गए सवालात के जवाब दीजिए। अब देखिए यहाँ नक्शा दिया गया है, इसमें देखिए भारत कौमी शाहराहें और अहम बंदरगाहों का ये नक्शा है। यहाँ पर इसका आपको बगैर मुताला करना है, ये इशारिया फहरिस्त दी गई है, तो इसके पर मबनी सवालात आपको हल करने हैं। पहला सवाल है, ये नक्शा क्या ज़ाहिर करता है? ये नक्शा भारत की कौमी शाहराहों और अहम बंदरगाहों को ज़ाहिर करता है। शुमाली और जुनूबी शाहराहें किन दो शहरों को जोड़ती है? शुमाली और जुनूबी शाहराहें श्रीनगर और कन्याकुमारी, इन दो शहरों को जोड़ती है। देखिए मशरिकी साहिल की दो बंदरगाहों के नाम लिखिए। मशरिकी साहिल के दो बंदरगाहों के नाम कोलकाता और चेन्नई। चौथा, मगरिब, भारत के मगरिबी साहिल पर में कौन सी बंदरगाह है? भारत के मगरिबी साहिल पर इंतहाई जुनूब में कोची बंदरगाह है। महाराष्ट्र की अहम बंदरगाह का नाम लिखिए। महाराष्ट्र की अहम बंदरगाह का नाम मुंबई है। अगला क्वेश्चन तरसीम पर मबनी है। मंदरजा ज़ैल दिए गए आदाद शुमार की बिना पर सादा खत्ती तरसीम बनाइए और दर्ज ज़ैल सवालात के जवाब दीजिए। यहाँ पर देखिए हिंदुस्तान की बरामद ब्राज़ील से यूएस मिलियन डॉलर में। तो देखिए यहाँ पर आपको साल दिए गए हैं या हिंदुस्तान की बरामद दी गई है वो भी डॉलर में, और इस पर मबनी सवाल आता है। पहले आपको खत्ती तरसीम बनाना है।
अजीज़ तलबा, तरसीम के लिए आपको अलग से एक तरसीम दी जाती है, उस पर आप इस तरह से दो खत बनाएंगे, वाई महवर और एक्स महवर, आपने रियाजी में पढ़ा ही होगा। हिंदुस्तानी बरामद यहाँ दी गई है और यहाँ पर साल दिए गए हैं। खत्ती तरसीम बनाना है सवाल के चौकोन में जो इसके हिसाब से यहाँ पर जो मालूमात दी गई है उसके हिसाब से। अब यहाँ पर देखिए पहला सवाल है, 2008 में कितना बरामद हिंदुस्तान से किया गया? जवाब है 2008 में हिंदुस्तान से सैंतीस सौ यूएस डॉलर में बरामद किया गया। दूसरा देखिए, किस साल में बरामद सबसे ज़्यादा हुई? तो यहाँ पर देखकर ही पता चलता है 2011 में सबसे ज़्यादा हुई। तीसरा देखिए, 2009 से 2011 में बरामद कितना ज़्यादा हुआ? तो जवाब होगा 2009 से 2011 में के दरमियान उनचालीस सौ यूएस डॉलर बरामद ज़्यादा हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिए गए ब्राज़ील के नक्शे में मंदरजा ज़ैल की निशानदेही कीजिए और इशारिया बनाइए। उसी तरह से क्वेश्चन है, ब्राज़ील की राजधानी ब्राज़ीलिया, आमापा रियासत, पेको दी नेबिलीना, खुश्क चौगोशा, पैराना दरिया और ब्राज़ील की सबसे ज़्यादा गुंजान आबादी वाली रियासत। इनको नक्शे में दिखाना है और फहरिस्त भी बनाना है, इशारिया बनाना है। इशारिया दिया गया है ब्राज़ील की राजधानी ब्राज़ीलिया, जिसे गोल आँख के निशान से दिखाया गया है, यहाँ देख सकते हैं आप। दूसरा देखिए आमापा रियासत, तीसरा है पेको दी नेबुलिना, खुश्क चौगोशा, देख सकते हैं आप नक्शे में इस तरह से निशानदेही करना है। पैराना दरिया आपकी किताब में दिया हुआ ही है और ब्राज़ील की सबसे ज़्यादा गुंजान आबादी वाली रियासत। एक देखिए सवाल नंबर चार का भी दर्ज ज़ैल नक्शे का बगैर मुताला कीजिए, मुशाहिदा कीजिए और सवालात के जवाब दीजिए। यहाँ आपको नक्शा दिया गया है महल वकू और वसत भारत का और इस पर मबनी सवालात हैं, तो चलिए इन्हें हल करते हैं। आप अच्छी तरह से मुशाहिदा करेंगे। पहला सवाल देखिए, भारतीय मयारी वक्त का तुलुल बलद कौन सा है? जवाब, भारतीय मयारी वक्त का तुलुल बलद बयासी दर्जे तीस पॉइंट तीस मशरिक है। भारत का इंतहाई जुनूबी सिरा कौन सा है? भारत का इंतहाई जुनूबी सिरा इंदिरा पॉइंट है। भारत के जुनूब में कौन सा मुल्क है? भारत के जुनूब में श्रीलंका और मालदीव मुल्क है। भारत के दरमियान कौन सा खत गुजरता है? दरमियान से, भारत के दरमियान से खत सरतान गुजरता है। भारत के शुमाल से जुनूब का फासला कितना है? भारत के शुमाल से जुनूब का फासला बत्तीस सौ किलोमीटर है।
सवाल नंबर छः अगला देखिए, ये भी तरसीम पर मबनी है। मंदरजा ज़ैल आदाद शुमार की बिना पर सादा सुतूनी तरसीम बनाना है। यहाँ सुतूनी तरसीम बनाना है, दर्जे बनाइए और दर्जे ज़ैल सवाल के जवाब दीजिए। यहाँ शहरी आबादी का फ़ीसद 1960 से 2010 तक के दिया हुआ है। यहाँ साल है और शहरी आबादी का फ़ीसद दिया गया है। अब इसे देखकर आपको सुतूनी तरसीम बनाना है और सवालात के जवाब देना है। ये इस तरह से एक्स महवर और वाई महवर बनाएंगे और यहाँ पे सुतूनी तरसीम बनाएंगे। यहाँ पर शहरी आबादी का फ़ीसद दिया गया है और यहाँ पर साल दिए गए हैं। अब इस सुतूनी तरसीम के हिसाब से हमें सवालात के जवाब देना है। पहला सवाल है, आदाद व शुमार में सालाना फ़र्क कितना है? जवाब है, आदाद और शुमार में सालाना फ़र्क दस साल का है। दूसरा सवाल है, किस दहाई में शहरी आबादी की रफ्तार में कमी आई है? 2000 से 2010 की दहाई में शहरी आबादी में कमी आई है, रफ्तार में कमी आई है। तीसरा देखिए, 1970 से 1980 के दहाई में शहरी आबादी में कितना फ़ीसद का इजाफ़ा हुआ है? 1970 से 1980 के दहाई में शहरी आबादी में नाइन पॉइंट टू नौ आशारिया दो फ़ीसद का इजाफ़ा हुआ है। इस तरह से इसको सुतूनी तरसीम बना के हल करना है। छः के बी में इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है जिसमें आपको पहले से एक तरसीम दी होती है उस और उसके ऊपर आपको सवालात दिए जाते हैं। यहाँ पर हमने एक खत्ती तरसीम भी देखी, सुतूनी तरसीम भी देखी। अब ये है अहरामी तरसीम, इसे कहते हैं अहरामी तरसीम। इसमें मर्दुम शुमारी दी गई है, इस तरफ मर्दों की है और इस तरफ औरतों की। भारत 2016 इसकी अहरामी तरसीमें दी गई है। इसका मुशाहिदा आपको करना है। यहाँ आबादी का फ़ीसद है या यहाँ उम्र का गिरोह है, तो आपको इसका मुशाहिदा करना है, सवालात के जवाब देने। सवालात देखिए, पहला सवाल है, मंदरजा वाला ग्राफ या तरसीम क्या ज़ाहिर करता है? आप दिए हुए ग्राफ में उम्र और तनासुब जिन्स अहरामी तरसीम भारत 2016 को ज़ाहिर किया गया है। किस उम्र के गिरोह की आबादी ज़्यादा है? 10 से 14 बरस के उम्र के गिरोह की आबादी सबसे ज़्यादा है। वाई महवर पर उम्र के गिरोह के दरमियान कितना फ़र्क दिखाई देता है? वाई महवर पर दिए गए उम्र के गिरोह के दरमियान चार का फ़र्क दिखाई देता है। साठ साल की उम्र में मर्द या औरत दोनों में किसकी आबादी ज़्यादा है? साठ साल की उम्र के गिरोह में औरतों की आबादी ज़्यादा है। पचपन से उनसाठ साल की उम्र की ख़वातीन का तनासुब कितना है? पचपन से उनसाठ साल की उम्र के, के गिरोह की ख़वातीन का तनासुब दो आशारिया सिफर फ़ीसद है। किस उम्र के गिरोह के बाद आबादी का तनासुब कम हो रहा है? दस से चौदह साल के उम्र के गिरोह के बाद आबादी का तनासुब कम हो रहा है।
इसके अलावा इस तरह की भी तरसीम दी जाती है जिस पर आपको सवालात पूछे जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ दो तरसीम दी गई है अरसे हयात। साल ये ब्राज़ील का है और ये भारत का। इनका मुताला करके इस पर मुनासिबत से आपको जवाब देना है। जैसे कि यहाँ पर अरसे हयात, औसत अरसे हयात दिया गया है दस से अस्सी और यहाँ पर भारत का दिया गया है। अब यहाँ पर साल दिया साल दिया गया है उन्नीस सौ साठ से दो हज़ार सोलह के दरमियान और यहाँ पर भी ब्राज़ील का दो हज़ार उन्नीस सौ साठ से दो हज़ार सोलह के दरमियान। अब इस पर सवालात दिए गए हैं, उनके जवाब आपको देना है। पहले देखिए, कौन सा मुल्क का अरसा हयात ज़्यादा है? तो यहाँ देख के पता चल रहा है हमें भारत का अड़सठ है और ब्राज़ील का पचहत्तर है, तो ब्राज़ील का अरसा हयात ज़्यादा है। दूसरा देखिए, उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार दस इस दहाई के दरमियान भारत का अरसे हयात में कितना इजाफ़ा हुआ? उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार दस। देखिए, उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार दस, यहाँ पर अट्ठावन है जबकि यहाँ पर सड़सठ है। जवाब होगा उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार दस की दहाई के दरमियान भारत के अरसा हयात में नौ साल का इजाफ़ा हुआ। तीसरा देखिए, उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार सोलह के दरमियान ब्राज़ील के अरसा हयात में कितना इजाफ़ा हुआ? अब ब्राज़ील की तरसीब देखेंगे, उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार सोलह के दरमियान उन्नीस सौ नब्बे में पैंसठ साल थी जबकि दो हज़ार सोलह में पचहत्तर। तो आप जवाब लिखेंगे, उन्नीस सौ नब्बे से दो हज़ार सोलह के दरमियान ब्राज़ील के अरसा हयात में दस साल का इजाफ़ा हुआ। अगला देखिए, साल 2000 में भारत और ब्राज़ील के दरमियान अरसे हयात में कितना फ़र्क है? साल 2000 में भारत और ब्राज़ील के दरमियान कितना फ़र्क है? तो 2000 में देखिए तिरसठ साल भारत का है जबकि इनका है सत्तर साल, सात साल का फ़र्क है। पाँचवा, किस मुल्क में बूढ़ों का तनासुब ज़्यादा है? तो देख यही देख के हमें समझ में आ रहा है कि बूढ़ों का तनासुब कहाँ ज़्यादा होगा? ब्राज़ील में, क्योंकि यहाँ पर औसत औसत अरसे हयात ज़्यादा है। साल 1980 में भारत का जो अरसे हयात है वो ब्राज़ील के किस साल में है? अब 1980 में भारत का अरसे हयात देखिए कितना, 1980 में भारत का अरसे हयात है चौपन। तो चौपन कहाँ मिलेगा हमें यहाँ पे? 1960 में। यहाँ पे जवाब आप लिखेंगे 1980 साल में भारत का जो अरसा हयात है वो ब्राज़ील के साल 1960 में है।
तो अज़ीज़ तलबा, इस तरह के नक्शे और तरसीम के मबनी आपको सवालात आएंगे, जिसे हमने अभी हल करके बताया है। पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे Telegram channel पर मौजूद है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है और हमारे और गुज़िश्ता सालों के हल शुदा पर्चे की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप जाके चेक कर सकते हैं।